प्रॉले सामुदायक स्वास केंद्र श्वेत्र के उक्षे प्रात्मिक विद्याले से रास्ट्री क्रीमी मुक्ती दिवस अभियान का शुभारब मुखी चिकिस साधिकारी टॉक्टर अशीतोस कुमार दूबे द्वारब बच्चों को दवा खिला कर किया गया विद्याले के 342 विद्यार्थियों को दवा खिलाएगे जिले के सभी ब्लॉक के 5001 स्कूलों और 4186 आगनवारी केंद्रों पर एक से 19 वर्ष आयू वर्ग के लाभार्थियों को यह दवा खिलाए जाएगी इस संबंद में मीडिया कर्मियों से बात करते हुए सेमु डॉक्टर आशी तोसकुमार दूबे नहीं पताया दवा पूरी रूप से सुरक्षित होती है यह एक वर्ष से दो वर्ष तक के बच्चों को आधी गोली दी जाती है दो से वर्ष से लेकर के उननिस वर्ष तक के बच्चों को पूरी एक गोली खिलाई जाती है एक और दो वर्ष के बच्चों को जो है दवा चिम्मच से पीस करके पिलाई जाती है बाकी बच्चों को पूँच कर खिलाया जाता है अगर हम गोरगपुर जन्पद की बात करते हैं तो गोरगपुर जन्पद में 23,23,903 बच्चों को दवा खिलाई जाएगी यह दवा आज जो हैं जितने भी हमारे बिद्याले हैं उन सभी बिद्यालेों में दवा किलाई जा रही है और समस्त आगनवाडी केंद्रों में अगर हम विद्ध्यालियों की बात करते हैं तो 5001 स्कूल है आगनवाडी केंद 4186 है इन जगों पर हमारी आसा, एनम, आगनवाडी और हमारे अध्यापक लोग बच्चों को दवा खिलाएंगे आसाएं जो बच्चे घर नहीं जाते, आगनवाडी केंद्रों में नहीं जाते आसाएं उन बच्चों को अपने छेत्रों पिलाएंगे यह दवा पूरी रूप से सुरक्षित होती है इस दवा में खाने में सावधानी यह है कि खाली पेड़ दवा नहीं खानी है और जो लोग बीमार हों या कोई अन्य ऑईसी अवसोतियां चल रही है उन लोगों को यह दवा नहीं खानी है दवा खाने के बाद लाखों में एकाध लोगों को चक्कर आ सकता है उल्टी हो सकती है, पेड़ दर्द हो सकता है या मिचलहट की संभवना हो सकती है पर सूचना दे और अगर कोई असुविधा होती है तो तकाल 108 की एंबुलेंस